नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हाथरस मामले की जांच को लेकर उच्चतम न्यायालय ने इस मामले से जुड़े वकीलों से कहा कि हाथरस की घटना यह एक भयानक घटना है और हम अदालत में दलीलों का दोहराव नहीं चाहते। इससे पहले उत्तर प्रदेश सरकार ने उच्चतम न्यायालय से हाथरस मामले में सीबीआई जांच का निर्देश देने का अनुरोध किया। सीबीआई जांच की मांग करते हुए उत्तर प्रदेश सरकार ने न्यायालय को बताया कि निष्पक्ष जांच में निहित स्वार्थों द्वारा उत्पन्न की जा रही बाधाओं से बचने के लिए सीबीआई जांच कराने का आदेश देने का अनुरोध कर रही है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के पलामू, लातेहार और गिरिडीह के कुछ भागों में हल्के दर्ज का मेघ गरज के साथ वर्षा की संभावना है। मौसम को देखते हुए लोगों को सावधान रहने और सुरक्षित स्थानों में शरण लेने, पेड़ के नीचे नहीं रहने की सलाह दी गई है। आपको बता दें कि मानसून के वापस होते ही साइक्लोन सीजन शुरू हो जाता है, जो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में बंगाल की खाड़ी चक्रवाती तूफान विकसित होने के अनुकूल रहती है। झारखंड में 15 अक्टूबर से नहीं खुलेंगे स्कूल। झारखंड में 15 अक्टूबर से स्कूल के खोलने की कोई तैयारी नहीं है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया ने कहा है कि राज्य में कोरोना की स्थिति को देखते हुए अभी स्कूल नहीं खोले जा सकते। उन्होंने कहा कि पूर्व में कक्षा 9 से 12 तक के लिए स्कूल खोलने का प्रस्ताव बना था, लेकिन कोरोना के संक्रमण को देखते हुए यह स्वीकृत नहीं हो पाया। बता दें कि दूसरे राज्यों में किस तरह से स्कूल खुल रहे हैं तथा उसका क्या प्रभाव पड़ रहा है, इसके अध्ययन के बाद ही राज्य में स्कूलों को खोलने की तैयारी की जाएगी। झारखंड में आठ सौ सैंतालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो बोकारो से इक्यावन, चतरा से दो, देवघर तीस, धनबाद बयालीस, दुमका दस, पूर्वी सिंहभूम पंचानवे, गढ़वा दस, गिरिडीह तीन, गोड्डा उन्नीस, गुमला उन्नीस, हजारीबाग पच्चीस, जामताड़ा तीन, खूंटी सात, कोडरमा तेरह, लातेहार पाँच, लोहरदगा पाँच, पलामू छब्बीस, रामगढ़ अट्ठाईस, रांची दो सौ अस्सी, साहेबगंज सात, सरायकेला खरसावां तैंतीस, सिमडेगा अठारह, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ सोलह मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या अठासी हज़ार आठ सौ तिहत्तर है, जबकि अठहत्तर हज़ार नवासी लोग स्वस्थ हुए और सात सौ सत्तावन की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या सड़सठ लाख चौवन हज़ार एक सौ उनासी है, जबकि संतावन लाख इकतालीस हज़ार दो सौ तिरपन लोग स्वस्थ हुए और एक लाख चार हज़ार पाँच सौ इक्यानवे की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस इकहत्तर हज़ार आठ सौ उनहत्तर मिले हैं, जबकि इक्यासी हज़ार नौ सौ पैंतालीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में मंगलवार को 10 की मौत हुई है, जो रांची से पाँच, पूर्वी सिंहभूम से तीन तथा गिरिडीह व कोडरमा से एक एक की मौत हुई है। मंगलवार को बारह सौ छियालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। स्वस्थ मरीज इस प्रकार हैं: बोकारो एक सौ पंद्रह, चतरा सत्ताईस, देवघर इकतीस, धनबाद बावन, दुमका सत्रह, पूर्वी सिंहभूम एक सौ इक्यावन, गढ़वा बारह, गिरिडीह छत्तीस, गोड्डा दस, गुमला पाँच, हजारीबाग सैंतीस, जामताड़ा दो, खूंटी सैंतीस, कोडरमा इकतीस, लातेहार इक्कीस, लोहरदगा चार, पाकुड़ तेरह, पलामू बयालीस, रामगढ़ छत्तीस, रांची चार सौ चालीस, साहेबगंज बारह, सरायकेला खरसावां पचपन, सिमडेगा से आठ व पश्चिमी सिंहभूम से बावन मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड के किसानों को मिलेंगे बयालीस हजार रुपये सालाना। झारखंड सरकार ने प्रति एकड़ पाँच हजार रुपये का अनुदान बंद कर दिया है। ऐसे में आप बयालीस हजार रुपये का लाभ ले सकते हैं। इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार की पीएम किसान योजना के तहत पचपन रुपये का निवेश करके आप हर साल बयालीस हजार रुपये सालाना ले सकते हैं। आपको बता दें कि 18 से 40 साल तक की उम्र के किसानों के लिए यह योजना लागू है। इसके तहत आप पचपन रुपये से लेकर दो सौ रुपये का निवेश करके 60 वर्ष होने के बाद आप तीन हज़ार रुपये प्रति माह, जबकि दो हज़ार रुपये का किस्त को मिलाकर बयालीस हज़ार रुपये सालाना उठा सकते हैं। झारखंड में बनेंगे सत्ताईस हज़ार मेटर टीचर। झारखंड में सत्ताईस हज़ार मेटर टीचर बनेंगे। ये हर बच्चे को शिक्षा सुनिश्चित कराने में अहम भूमिका निभाएंगे। बता दें कि राज्य की सभी पंचायतों में मेटर टीचरों की टीम होगी। यह टीम मुखिया के द्वारा बनाई जाएगी। बता दें कि झारखंड के सरकारी स्कूलों के छात्रों को पढ़ाने के लिए सामुदायिक शिक्षा की शुरुआत की जाएगी। इसके तहत पंचायतों को मुखिया को जिम्मेदारी दी जाएगी। वे अपनी पंचायत में मेटर टीचर बनाएंगे। इसमें सेवानिवृत्त शिक्षक या स्नातक पास छः लोगों की टीम बनाई जाएगी। आपको बता दें कि झारखंड की पैंतालीस सौ पंचायतों के मुखिया को छः छः मेटर टीचर बनाने का निर्देश दिया गया है, जिसके तहत राज्य भर में सत्ताईस हज़ार मेटर टीचर बनेंगे। जैप अभ्यर्थियों का आंदोलन शुरू। दूसरी मेधा सूची जारी करने के लिए जैप के राज्य भर के सफल अभ्यर्थियों का आंदोलन मंगलवार से मोराबादी मैदान में शुरू हो गया। मोराबादी मैदान में बने स्टेज के पास लगभग 300 अभ्यर्थियों ने अनशन पर बैठ गए हैं। बता दें कि जैप के सफल अभ्यर्थी संघ के अध्यक्ष गोकुल पांडे व उपाध्यक्ष गौरव कुमार ने कहा कि यदि सरकार उनकी मांग नहीं मानी तो दसवें दिन मोराबादी मैदान में लोग आत्मदाह करेंगे। उनका कहना है कि पंद्रह के बाद से पाँच वर्षों से सेकेंड लिस्ट का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन सरकार की ओर से कोई पहल नहीं की जा रही है। हरा राशन कार्ड के लिए नौ को विशेष अभियान दिवस। हरा राशन कार्ड के लिए रांची जिला में विशेष अभियान दिवस चलाया जाएगा। झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत ज़्यादा से ज़्यादा लोग आवेदन कर सके, इसके लिए 9 अक्टूबर को विशेष अभियान दिवस का आयोजन किया जाएगा। बता दें कि झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के तहत 9 अक्टूबर को आयोजित किए जाने वाले विशेष अभियान दिवस पर जिला के सभी प्रखंड, शहरी क्षेत्र के अंचल और वार्ड में विशेष कैंप का आयोजन किया जाएगा। झारखंड हाई कोर्ट में मंगलवार को राज्य के प्लस टू शिक्षकों के रिक्त पदों पर नियुक्ति की मांग को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई हुई। हाई कोर्ट के न्यायमूर्ति एस के द्विवेदी की अदालत में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए हुई सुनवाई में राज्य सरकार की ओर से बताया गया कि वर्ष 2012 में नियम बना है, नियुक्ति में जो पद रिक्त रह जाएंगे उसे आगे आने वाली की नियुक्ति में जोड़ दिया जाएगा, इसलिए इस पद को फिलहाल भरा नहीं जा सकता है। यह सरकार का नीतिगत फैसला है। अदालत ने दोनों पक्षों की बहस सुनने के बाद झारखंड सरकार और jssc को 16 दिसंबर से पूर्व जवाब देने को कहा है।
rcit college bishrampur Palamu में bped सत्र 18-20 का परीक्षा समाप्त हुआ। rcit college bishrampur Palamu में bped सत्र 18-20 का परीक्षा का आयोजन 23 नौ 2020 से किया गया था, जिसका प्रैक्टिकल परीक्षा 6 अक्टूबर को आयोजित की गई थी। बता दें कि कॉलेज के द्वारा परीक्षा समाप्त होने और विद्यार्थियों को कॉलेज से विदा लेने के खुशी में कुछ अलग अंदाज में खुशी जाहिर की गई। कुछ लोगों ने झूमकर नाचा तो कुछ लोगों ने वहीं एक दूसरे को रंग गुलाल भी लगाए। अंत में सभी शिक्षकों के साथ एक ग्रुपिंग फोटो ली गई, जो कि एक दूसरे के यादगार बनकर रहेंगे। अग्निशमन में ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस के तहत कार्यरत डाटा एंट्री ऑपरेटरों का मानदेय भुगतान की मांग। अग्निशमन में ईजी ऑफ डूइंग बिजनेस के तहत संविदा के आधार पर कार्यरत डाटा एंट्री ऑपरेटरों, कंप्यूटर ऑपरेटरों का मानदेय का भुगतान लंबित है। बता दें कि इन ऑपरेटरों का मानदेय सितंबर 2018 से अगस्त 2019 तक का भुगतान नहीं किया गया है, जिसका लिखित आवेदन और ट्विटर के माध्यम से मुख्यमंत्री तक ट्वीट भी किया गया है। सभी ऑपरेटरों ने बकाया मानदेय भुगतान की मांग की है। लातेहार में मोबाइल नेटवर्क के कमी के कारण बच्चों को पढ़ाई में हो रही परेशानी। झारखंड के कई ऐसे गांव और प्रखंड हैं जहां अब भी मोबाइल फोन का नेटवर्क ठीक से काम नहीं करता। ऐसे में ऑनलाइन क्लास करना बच्चों के साथ साथ शिक्षकों के लिए भी एक दुरूह कार्य साबित हो रहा है। बता दें कि उग्रवाद प्रभावित जिला लातेहार में यह समस्या इतनी बड़ी है कि टीचर और स्टूडेंट को घाटी तक जाना पड़ता है। जिला के आठ प्रखंड में से सिर्फ छः ऐसे हैं जहां भारत संचार निगम लिमिटेड की सेवा है। झारखंड के 90 प्रतिशत बच्चों को नहीं मिलता पोषक आहार। खनिज संपदा से समृद्ध राज्य झारखंड में गरीबी और कुपोषण की समस्या पीढ़ियों से चली आ रही है। बता दें कि बिहार और मध्य प्रदेश के बाद सबसे ज़्यादा कुपोषित बच्चे झारखंड में ही है। झारखंड के 3.3 करोड़ की आबादी में 1.3 करोड़ की आबादी गरीबी रेखा से नीचे जीवन बसर करती है। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2014-15 बताती है कि राज्य के 45.3 फीसदी बच्चे कुपोषण का शिकार हैं। झारखंड के 10 में से 9 बच्चों को पोषक आहार नहीं मिलता। 8 अक्टूबर से दर्शन देगी मां छिन्नमस्तिके। 17 अक्टूबर को शुरू हो रहे शारदीय नवरात्र 2020 से पहले देश के प्रसिद्ध सिद्धपीठ रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिके के मंदिर का पट खुलने जा रहा है। उसी दिन से मां छिन्नमस्तिके भक्तों को दर्शन देंगी। बता दें कि रामगढ़ जिला के उपायुक्त संदीप सिंह, एसपी प्रभात कुमार सहित कई अधिकारियों ने इस संबंध में रजरप्पा मंदिर का दौरा भी किया है। रेलवे चलाएगा टमाटर व ब्रोकली स्पेशल ट्रेन। रेलवे किसानों को माल ढुलाई के लिए तैयारी करने की कोशिश में है। इसके तहत किसानों के उत्पाद को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए सब्जी के नाम पर स्पेशल ट्रेन चलाने पर मंथन चल रहा है। बता दें कि रेलवे बोर्ड ने दक्षिण पूर्वी जोन को पत्र लिखकर इलाके के संभावनाएं तलाश करने के लिए कहा है। रेलवे के अधिकारियों का कहना है कि रांची इलाके में टमाटर और ब्रोकली की पैदावार अधिक होती है।
खूंटी उपायुक्त ने जल जीवन मिशन के प्रति किया जागरूक। खूंटी उपायुक्त शशि रंजन ने गत तीन अक्टूबर को जन जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर लक्षित ग्राम के सभी घरों तक जल जीवन मिशन का संदेश पहुंचाने का लक्ष्य किया था। उसके अनुसार तीन अक्टूबर से पाँच अक्टूबर तक जागरूकता रथ में हुरहू, कर्रा, रनिया एवं तोरपा प्रखंड की विभिन्न पंचायतों एवं ग्रामों का भ्रमण किया। इस दौरान ग्रामीणों को जल जीवन मिशन विषय पर हैंड आउट व पंपलेट आदि के माध्यम से जागरूक किया गया। राज्य के सरकारी आई बैंकों को देशव्यापी कार्निया डिस्ट्रीब्यूशन से जोड़ा जाएगा, बन्ना गुप्ता। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि राज्य के सरकारी आई बैंकों को देशव्यापी कार्निया डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से जोड़ा जाएगा ताकि राज्य के दूसरे आई बैंकों में जहां नेत्र प्रत्यारोपण के प्रति प्रतिक्षारत कार्निया जनित दृष्टिहीनों की लंबी सूची है, वहां प्रतिक्षारत दृष्टिहीनों को समय से कॉर्निया उपलब्ध हो सके। देवघर डीसी ने प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना की बैठक की। देवघर उपायुक्त कमलेश्वर प्रसाद सिंह की अध्यक्षता में मंगलवार को प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना से संबंधित समीक्षा बैठक की गई। इस दौरान उपायुक्त ने बताया कि आत्मनिर्भर भारत के तहत स्ट्रीट वेंडरों को आत्मनिर्भर एवं सशक्त बनाने के उद्देश्य से पीएम स्वनिधि योजना की शुरुआत की गई है। इसके तहत रेहड़ी और पटरी वालों को अपना खुद का काम नए सिरे से शुरू करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा दस हजार रुपये तक का लोन मुहैया कराया जाएगा। नए मानकों के अनुसार बनेगा ड्राइविंग लाइसेंस। झारखंड सरकार ने नए मानकों के अनुसार ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की अनुमति दे दी है। मंगलवार की देर शाम परिवहन सचिव ने सभी जिला परिवहन पदाधिकारियों को इससे संबंधित पत्र भी लिखा है। बता दें कि कोरोना संक्रमण के कारण झारखंड में पिछले छह महीना से ड्राइविंग और लर्निंग लाइसेंस बनाने की प्रक्रिया पूरी तरह से स्थगित थी। नेतरहाट आवासीय विद्यालय की खोई पहचान लौटाएंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने मंगलवार को कहा कि नेतरहाट स्कूल की खोई पहचान को पुनः स्थापित करना उनकी प्राथमिकता है। संघर्ष यात्रा के क्रम में उन्हें झारखंड के गौरव नेतरहाट स्कूल जाने का अवसर मिलता था, तब वह वहां की समस्याओं से अवगत हुए थे। बता दें कि मुख्यमंत्री बनने के बाद भी उन्हें वहां की समस्याओं को लेकर चिंता है। उन्हें यह बात नेतरहाट आवासीय विद्यालय के प्राचार्य की ओर से मिले पत्र के आलोक में कही। लालू यादव ने रिम्स में बनाया अनोखा रिकॉर्ड। संयुक्त बिहार में कुख्यात चारा घोटाला मामले में दोषी राष्ट्रीय जनता दल सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव दो साल से अधिक समय से झारखंड के प्रमुख रिम्स में इलाजरत हैं। इस मेडिकल कॉलेज अस्पताल में किसी भी मरीज के भर्ती होने का यह सबसे लंबा रिकॉर्ड है। हेमंत सरकार के नौ महीने में 1200 से अधिक दुष्कर्म की घटनाएं, सांसद संजय। झारखंड में महिलाओं पर हो रहे अत्याचार, दुष्कर्म की घटनाओं के विरोध में भारतीय जनता पार्टी रांची महानगर एवं ग्रामीण जिला के तत्वावधान में मंगलवार को मोराबादी स्थित महात्मा गांधी की प्रतिमा के समीप एक दिवसीय धरना दिया गया। बता दें कि मौके पर सांसद संजय सेठ ने कहा कि नौ महीने की Hemant Soren की सरकार में राज्य की महिलाओं पर अत्याचार, दुष्कर्म की 1200 से अधिक घटनाएं हुई है।
साहेबगंज डीसी ने नमामि गंगे की समीक्षा की। साहेबगंज उपायुक्त चितरंजन कुमार की अध्यक्षता में मंगलवार को नमामि गंगे परियोजना के कार्यक्रम की समीक्षा बैठक हुई। बैठक के दौरान उपायुक्त ने संबंधित एजेंसी को निर्देश दिया कि क्षतिग्रस्त स्ट्रक्चर एवं सड़कों आदि की मरम्मती एक महीना के भीतर करना सुनिश्चित करे। गढ़वा जिला के बंसीधर नगर थाने की गिरफ्त में आई महिला तस्कर कोरोना पॉजिटिव आई है, जिससे पुलिसकर्मियों में खलबली मची है। उधर दिवंगत मंत्री हाजी हुसैन को इलाज के लिए दिल्ली भेजना चाहते थे मुख्यमंत्री Hemant Soren, पर परिजनों ने मना किया था। सरायकेला में एक वृद्ध महिला की तालाब में डूबने से मौत हो गई है। बता दें कि महिला राजनगर थाना क्षेत्र के चंगुबा की थी। सरजू राय ने पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास को जेल भेजने के लिए कहा कि जब लालू यादव जेल जा सकते हैं तो रघुवर दास क्यों नहीं। लातेहार से मानव तस्करी की शिकार होने से छह नाबालिग लड़कियों को पुलिस ने बचाया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। धन्यवाद।